Hello फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल में जिसका नाम है electrical mantra. हम यहाँ हर रोज़ वो वीडियो प्रोवाइडेड करते हैं जो electrical से बिल्कुल रिलेटेड हैं। आप अगर electrical से रिलेटेड हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पर आए हैं। तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें ताकि मोर अपडेट्स आपके पास पहुंच सके। तो आज का जो टॉपिक है वो है हमारा Hydro power plants. इससे पहले मैंने किया था, करवाया था और हमने किया था, वो था steam power plant, thermal power plant हमने किया था। अब हम देख लेते हैं आज हाइड्रो पावर प्लांट्स, उसकी एडवांटेज के बारे में और डिसएडवांटेज के बारे में देख लेते हैं। हाइड्रो इलेक्ट्रिकल पावर स्टेशंस के बारे में आज हम पढ़ने जा रहे हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आइए चलते हैं टॉपिक की तरफ जिसका नाम है हाइड्रो इलेक्ट्रिकल पावर स्टेशंस। तो फर्स्ट, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं, ये लेआउट है, ये सारा typical layout of the hydro power plants, typical layout है जिसमें वेरियस चीज़ें जो आपको दिखाई दे रही हैं। यहाँ पर है स्लिप वे, स्प्लिट वे होता है, स्लिप वे नहीं होता है। तो यहाँ पर रिजर्वर है, टनल है और हेड वर्क्स है, सर्ज चैम्बर है, वाल्व हाउस है और Penstock है और पावर हाउस है। और ये वेरियस जो चीज़ें हैं वो हैं। तो इनके के बारे में आज हम पढ़ेंगे कि कैसे हमारा जो हाइड्रो पावर प्लांट है वो वर्क करता है, क्या-क्या चीज़ें होती हैं, इसके बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं आज। तो देखते हैं, सबसे पहले डेफिनेशंस कर लेते हैं। हाइड्रो इलेक्ट्रिकल प्लांट्स की डेफिनेशंस क्या है। अगर आपका पेपर है तो प्लीज़ ऐसे ही नोट डाउन कर लें आपका हाइड्रो इलेक्ट्रिकल पावर प्लांट्स। जैसे कि मैं बोल रहा हूँ, hydro power systems use a dam to store river water in a reservoir. Water released from the reservoir flow, flow through a turbine, spinning it, which is turn activate a generator to prod-, produce electricity. होता क्या है, हम एक डैम बनाते हैं किसी भी रिवर पर, किसी भी लेक पर हम एक डैम बनाते हैं और उससे एक रिजर्वर और पॉन्ड क्रिएट करते हैं, जिसमें हाई ऊंचाई पर, हाई हेड पर क्या होता है, हमारा पानी है वो इकट्ठा हो जाता है और जो Penstock होता है और जो हमारा जो हम, अ, स्लोप बनाते हैं उसके अकॉर्डिंग वो नीचे आता है और नीचे आने के अकॉर्डिंग वो टरबाइन से टकराता है। टरबाइंस की ब्लेड्स रोटेट होती हैं और टरबाइंस के जो शाफ्ट होता है उससे हमने जनरेटर कपल्ड किया हुआ है दोस्तों, तो वो रोटेट होता है। रोटेट होने के कारण वो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता है। ऐसा कुछ सिनेरियो रहने वाला है। ये थी हमारी डेफिनेशंस हाइड्रो पावर प्लांट्स के लिए।
अब देख लेते हैं हम, ये आप अगर स्क्रीन पर देख रहे हैं आप तो ये है हमारे प्लांट्स की लोकेशंस है और हमारे प्लांट्स का लेआउट है। ऐसा कुछ प्लांट रहने वाला है। ये यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये कुछ डैम का एरिया है। ये डैम हम कंक्रीट का या फिर किसी भी पहाड़ी का कुछ ऐसा बना लेते हैं। ऐसा कुछ बना लेने के कारण और यहाँ पर जो रिवर थी उसको हम, उसके पानी को हम इकट्ठा कर लेते हैं। उसका पानी यहाँ पर इकट्ठा होता है और इस डैम से होते हुए यहाँ पर Penstock से प्रेशर टनल जिसको बोलते हैं वहाँ से जाता हुआ वाल्व हाउस तक पहुँचता है। और वाल्व हाउस में हमने वाल लगाई हुई है दोस्तों, वाल हाउस में हमने वाल लगाई हुई है और जो कि Penstock से क्लोज या ओपन करते हैं। Penstock होता क्या है दोस्तों, एक स्लोप एरिया होता है जो कि किसी कंक्रीट का बना हो सकता है। ये अपना जो ये स्लोप एरिया आप देख रहे हैं किसी कंक्रीट का बना हुआ होता है या फिर भी किसी कंडक्ट पाइप्स का बना हुआ होता है। ये बिल्कुल स्लोप होता है। ये हाई प्रेशर बनाने के लिए हमने यहाँ पर इसको स्लोप किया है ताकि जो हमारा पानी है वो हाई स्पीड से नीचे गिरे, हाई स्पीड से फ्लो हो। तो ऐसा हम कुछ सिनेरियो कर देते हैं। और यहाँ पर हमारा जो है इस पावर स्टेशंस में हमारा टरबाइन होती है, जो ये Penstock से जो हाई प्रेशर में पानी आता है वो टरबाइन से टकरा कर उसको रोटेट करता है और टरबाइन की जो शाफ्ट है वो हमने जनरेटर से कपल्ड की हुई है। तो जनरेटर क्या करता है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता है घूमने के बाद। तो ऐसा कुछ सिनेरियो है हमारा Hydro power plants में। अब कुछ डेफिनेशंस देख लेते हैं। डेफिनेशंस क्या है, सबसे पहले है डैम। डैम होता क्या है बेसिकली, अब डेफिनेशंस पेपर ऑफ व्यू से it is a barrier which store water and makes water heads. क्या होता है, एक बैरियर होता है, मैंने पीछे दिखाया था, ये देखें ये बैरियर होता है, इस बैरियर में ये बैरियर होता है किसी पानी को रोकने के लिए। तो it is a barrier which store water and makes water heads, और हेड्स बनाता है पानी का, यानी कि पानी का जो स्टोरेज है उसको ऊंचा करता है। ये जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, ये पानी स्टोरेज के कारण, इस डैम के कारण ही ऊंचा होता जा रहा है, जो कि स्टोर हो रहा है। ऐसा कुछ हमारा करता है। दूसरा है दोस्तों सर्ज टैंक्स। सर्ज टैंक अगर आप देखें तो यहाँ पर होता है हमारा surge tank. High pressure tunnels और वाल के बीच में जो हमारा होता है वो होता है सर्ज टैंक। सर्ज टैंक करता क्या है, जब भी इन कंडक्ट में हाई प्रेशर हो जाता है, यानी कि इतना प्रेशर हो जाता है कि ये इन कंडक्ट के लिए खतरा बन सकता है, यानी कि इनको तोड़ सकता है, तो क्या होता है, इस जो सर्ज टैंक है इसमें क्या होता है, स्टोरेज हो जाती है दोस्तों। स्टोरेज हो जाती है जब यहाँ पर Penstock में ज़्यादा जो है वाटर का प्रेशर हो जाता है, तो यहाँ पर स्टोरेज हो जाती है। जैसे जैसे वाटर यहाँ से रिलीज करता है, प्रेशर रिलीज करता है, तो इसमें से पानी भी रिलीज होता है, ये खाली हो जाता है। तो सर्ज टैंक है क्या बेसिकली, तो देखें definition, a surge tank is a tank in which water level rises fall to reduce the penstock pressure. कि वह टैंक जिसमें वाटर लेवल राइज करता है और फॉल करता है, किसका प्रेशर रिड्यूस करने के लिए, Penstock का प्रेशर रिलीज करने के लिए। मैंने यहाँ बताया इसका प्रेशर रिलीज होगा यहाँ पर, जैसे ही यहाँ प्रेशर ज़्यादा होता है यहाँ पर ये स्टोर स्टोरेज कर लेता है, तो यहाँ से जो स्टोरेज हुआ इसका प्रेशर कम होता है। तो यहाँ पर हमने एफिशिएंट बनाने के लिए एक कंट्रोलिंग पेनोमिना दे देते हैं हम, जो मैनुअली काम करता है, मैनुअली अपने आप काम करता है, ऑटोमेटिक होता है, ये मैनुअली नहीं होता है, किसी की ज़रूरत नहीं पड़ती है इसमें, तो ऑटोमेटिक होता है। ये कुछ ऐसा ही सिनेरियो होता है सर्ज टैंक का। तो आप सर्ज टैंक अब समझ गए होंगे क्या होता है सर्ज टैंक। तो नेक्स्ट देख लेते हैं Penstock क्या है। ये मैंने बताया था, ये Penstock होती है जो slope. Penstock are the open and close conduit which carry water to turbine. Penstock वो कंडक्ट होता है, कंडक्ट होता है जो कि टरबाइन तक पानी ले जाता है और स्लोप बनाते हुए पानी ले जाता है। यहाँ पर मैंने बताया था ये जो स्लोप है ये कंक्रीट का भी बना होता है और पाइप्स का भी बना होता है, जो कि टरबाइन तक पानी ले जाता है, तो इसको बोलते हैं Penstock. वाटर टरबाइंस की अगर मैं बात करूँ तो वाटर टरबाइंस अगर आप फिगर में देख रहे हैं, ये है हमारी वाटर टरबाइंस। ये देखें यहाँ पर ये इसकी शाफ्ट है जो यहाँ पर जनरेटर से क्या है, कपल्ड है। जनरेटर से कपल्ड होने के कारण जैसे ही यहाँ से पानी आता है डैम से, ये मैंने बिल्कुल बेसिक फिगर लिया है जो आपके बिल्कुल समझ में आएगा। तो यहाँ से जैसे ही पानी आता है, हाई प्रेशर पानी होता है, ये हमारी Penstock है। जैसे ही यहाँ से पानी आता है तो ये रोटेट होती है पानी के फ्लो के कारण, और जैसे ही ये रोटेट होती है तो इसकी शाफ्ट भी रोटेट होती है, और इसकी शाफ्ट रोटेट होने के कारण जो हमारा जनरेटर है, जो हमारा अल्टरनेटर है, वो रोटेट करता है, और अगर वो रोटेट करेगा तो हमारा इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। तो जो टरबाइन है उसकी डेफिनेशंस क्या है, convert energy of water into the mechanical energy. तो ये फ्लो ऑफ वाटर की जो एनर्जी होती है उसको मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने का जो इक्विपमेंट हमने लगाया उसको टरबाइंस बोलते हैं। इसमें वेरियस ब्लेड होते हैं और वेरियस टाइप्स की जो हम टरबाइंस यूज करते हैं वो करते हैं हम हाई टाइड्स के लिए, यानी कि हाई हेड्स पावर स्टेशंस के लिए, और लो पावर स्टेशंस के लिए हम करते हैं इम्पल्स टरबाइंस यूज करते हैं हाई हेड्स के लिए, और रिएक्शंस टरबाइन यूज करते हैं लो और मीडियम्स हेड्स के लिए हम यूज करते हैं। और रिएक्शंस टरबाइंस फ्रांसिस टरबाइंस होती हैं, कैल्पन टरबाइंस होती हैं, अगर आप पढ़ेंगे तो।
ये कुछ ऐसा सिनेरियो रहता है हमारी टरबाइन का। तो टरबाइंस का जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं हाई प्रेशर वाटर आ रहा है यहाँ पर, और ये वाल्व है। जैसे ये वाल्व ओपन होती है, जो पानी है वो यहाँ पर ब्लेडों से टकराता है और इसको ऐसे रोटेट करता है, ऐसे जैसे ऐसे ऐसे रोटेट होती होती होती, और कपल्ड है ये किसके साथ, जनरेटर के साथ कपल्ड है। जैसा कि आपने यहाँ देखा था जनरेटर के साथ ये कपल्ड है। जनरेटर के साथ कपल्ड होने के कारण ये जनरेटर को रोटेट करवाती है और हमें फ्री का जो प्राइम मूवर है वो मिल जाता है। एज ए प्राइम मूवर काम करती है ये जनरेटर का। कुछ ऐसा सिनेरियो रहने वाला था इसका। तो ये था हमारा टरबाइंस के बारे में। अब एडवांटेज देख लेते हैं। एडवांटेज क्या क्या है। Basically advantage first of all सबसे पहली एडवांटेज है नो फ्यूल रिक्वायर्ड। तो क्या होता है, हमारा फ्यूल रिक्वायर्ड नहीं होता। इस केस में फ्यूल बिल्कुल भी रिक्वायर्ड नहीं होता, क्योंकि हमारी जो जनरेटर रोटेट हो रहा है वो पानी से रोटेट हो रहा है, किसी फ्यूल का हम यूज़ नहीं कर रहे। जैसे कि हम स्टीम पावर प्लांट में कोयला का यूज़ करते हैं, यहाँ पर कोयले का भी यूज़ नहीं है, डीजल का भी यूज़ नहीं है, न्यूक्लियर पावर स्टेशन में एटम्स वगैरह का भी यूज़ नहीं है। तो यहाँ पर बेसिकली पानी है, तो नो फ्यूल रिक्वायरमेंट होता है यहाँ पर। दूसरा है neat and clean. Neat and clean जो सिनेरियो है वो कैसे है, तो नीट एंड क्लीन ही है। जो हमारा मैंने पिछली वीडियो में करवाया था स्टीम पावर प्लांट्स, उसमें कुछ वेस्ट प्रोडक्ट बचता था जो कि पोल्यूट करता था हमारे एटमॉस्फेयर को। ऐसा नहीं होता है इसमें Hydro power plants में, ये बिल्कुल नीट और क्लीन प्रोसेस होती है इसकी। तीसरा जो है तथ्य वो है हमारा लेस मेंटेनेंस। लेस मेंटेनेंस होती है इस प्लांट्स की। बेसिकली ये प्लांट 100 साल और 200 साल के लिए एक बार बनाए जाते हैं, बस इनकी जो मेंटेनेंस है वो टरबाइंस को लेकर होती है, तो इसमें बहुत कम मेंटेनेंस का जो प्रॉब्लम्स है वो रहती है। Take small time to run, क्या होता है ये जो हमारा होता है ये स्मॉल टाइम लेता है रन होने में। बेसिकली हम इसे 1 या 2 घंटे में ही चला सकते हैं। जो हमारा स्टीम पावर प्लांट है वो बेसिकली 8 या 9 घंटे रन अप में करने में ले लेता है। तो they are help in irrigations and controlling floods. क्या होता है अगर हम डैम बनाते हैं, जैसे कि बेसिकली वहाँ से हम इरिगेट कर सकते हैं, इरिगेशंस कर सकते हैं, कंट्रोलिंग कर सकते हैं। हमारे जो फ्लड्स आई है उसको हम अपना जो डैम बनाया है उसमें हम स्टोर कर सकते हैं, उसको डाइवर्ट कर सकते हैं। कुछ इसके ये भी हमारे बेनिफिट होते हैं Hydro power plants के। अब इसकी डिसएडवांटेज दोस्तों, डिसएडवांटेज क्या क्या हैं? डिसएडवांटेज है इसकी हाई कैपिटल कॉस्ट। जब स्टार्टिंग में हम प्लांट्स को बिल्डअप करते हैं तो हाई कंक्रीट का जो हमने सिनेरियो बनाना पड़ता है, जो हमें स्ट्रक्चर्स बनाना पड़ता है, उसमें हाई कैपिटल कॉस्ट लगती है।
जैसे कि भाखड़ा बांध है, उसमें इतना कंक्रीट लगा है कि सभी जो हमारा विषय है उसकी सभी सड़कें पक्की हो जाएंगी, इतना कंक्रीट आप सोच सकते हैं, हाई कैपिटल कॉस्ट है। और दूसरा जो तथ्य है depends upon the weather conditions. क्या होता है, ये वेदर्स की जो कंडीशंस होती है उस पर डिपेंड करता है। उस पर डिपेंड इसलिए करता है कि जो रेनी सीजन्स है उसमें हम पानी की जो डिमांड है, जो पानी है, उपलब्धता है, उसकी अवेलेबिलिटी है, वो ज़्यादा रहती है, और नॉन रेनी सीजन में लीन पीरियड में उसकी नहीं रहती है। इसलिए तो डिपेंड करता है वेदर कंडीशंस पे। और इसमें जो स्किल्ड लेबर है वो रिक्वायर्ड होती है बिल्डअप करने के लिए, तो यह भी एक डिसएडवांटेज है। और it is in hilly area which is quite away from the users. क्या होता है, जो डैम है बेसिकली वो हिल एरिया में बनाए जाते हैं, जो कि यूजर्स से, electrical सिटी के यूजर्स हैं जो उनसे दूर होते हैं दोस्तों, उनसे दूर होते हैं। तो क्या होता है, दूर होने के लिए जो ट्रांसमिशंस का कॉस्ट है वो इंक्रीज हो जाता है। ट्रांसमिशन का कॉस्ट इंक्रीज होगा तो यह एक डिसएडवांटेज है दूर होने के कारण। ये था हमारा Hydro power plants. अगले वीडियो में मैं आपको करवाऊंगा डीजल पावर प्लांट्स दोस्तों। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें जब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट करें। धन्यवाद। जय हिंद।